नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों का Study Point Azamgarh में स्वागत है। दोस्तों, झारखण्ड में छब्बीस हज़ार पदों पर सहायक आचार्य की बहुत बड़ी वैकेंसी आई है टीचर के के लिए, जिसमें किसी भी राज्य के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। या तो वे सीटेट का एग्ज़ाम पास किए हों या फिर अपने अपने राज्य का कोई भी टेट का एग्ज़ाम अगर पास किए हों तो वो इस परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो है, जो नोटिस निकला है उसको हम आप लोगों को पढ़ के सुना दे रहे हैं कि झारखण्ड में छब्बीस हज़ार पदों पर सहायक आचार्य की होने वाली नियुक्ति परीक्षा में सीटेट व पड़ोसी राज्य से टेट पास करने वाले अभ्यर्थी इसमें शामिल होंगे, जो झारखण्ड की हाई कोर्ट ने इसमें अनुमति दी है। इसमें चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और आनंद सेन की अदालत ने फैसला सुनाते हुए कहा कि ऐसे अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाती है और लेकिन उन्हें प्रथम प्रयास में जेटेट पास करना होगा, क्योंकि अगर वो दूसरे स्टेट से मान लीजिए मान लीजिए सीटेट पास हैं या फिर अपने अपने राज्य से टेट पास हैं तो उनको तो फॉर्म में आवेदन करने के लिए मौका मिलेगा, उनकी नौकरी भी लग जाएगी, लेकिन ऐसी कंडीशन में उन्हें जो है जेटेट यानी झारखण्ड का जो टेट है उसका नाम है जेटेट, उसको पास करना उनको ज़रूरी होगा और वो भी पहले प्रयास में ही उनको पास करना होगा। लेकिन यदि झारखण्ड की सरकार जेटेट परीक्षा जो है अगर तीन साल तक के लिए नहीं कराती है तो ऐसे में अभ्यर्थियों को स्वतः पास मान लिया जाएगा और उनकी नौकरी पक्की हो जाएगी। तो इस तरीके से छब्बीस हज़ार पदों के लिए बहुत बड़ी वैकेंसी आई है झारखण्ड में, जिसमें सभी राज्य के स्टूडेंट जो हैं आवेदन उसमें कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए सीटेट पास होना ज़रूरी है या फिर अपने अपने राज्य के लिए टेट परीक्षा पास करना ज़रूरी है। यदि वे परीक्षा पास करके आवेदन करके नौकरी पा जाते हैं तो उसके बाद उसे झारखण्ड का जेटेट का एग्ज़ाम पहली ही बार यानी पहले ही जब मौका मिलेगा तो उनको पहले ही प्रयास में पास करना होगा। लेकिन यदि झारखण्ड की सरकार नहीं परीक्षा कराती है तो ऐसे में भी उनको पास मान लिया जाएगा और उसकी नौकरी जो है, उनकी नौकरी जो है पक्की मान ली जाएगी। और हाई कोर्ट ने भी कहा है कि झारखण्ड सरकार को कहा है कि आपको जेटेट का परीक्षा जो है हर साल कराना होगा ताकि अभ्यर्थियों को कोई परेशानी इसमें न हो। तो ये थी बड़ी, बहुत बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए। और ये है कि इसमें अभ्यर्थियों को तैयारी करने के लिए मौका भी दिया जाएगा। करीब करीब तीन महीने के बाद ही जो है इसका एग्जाम उग्जाम कराया जाएगा। तब तक आप लोग मेहनत से पढ़िए, जो भी जानकारी होगी हम आप लोगों को ज़रूर बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।